दोस्तों देशी चना न्यूट्रियंट्स के मामले में बादाम जैसे महेंगे ड्राय फूट से भी ज्यादा फाइदेमन होता है आयुर्वेद में चने की दाल और चने को शरीर के लिए स्वास्तवर्दक बताया गया है चने के सेवन से कई रोक ठीक हो जाते हैं भीगे होए चने में प्रोटीन, फाइबर, मिनरल और विटामिन्स खूब होते हैं जो कई बिमारियों से बचाओ के साथ-साथ हेल्दी रहने में भी हेल्फुल होते हैं चना शरीर को बिमारियों से लड़ने में सक्षम बनाता है साथी यह दिमाग को तेज और चहरे को सुंदर बनाता है चने के सबसे अधिक फाइदे इन्हें अंकुरित करके खाने से होते हैं तो आईए जानते हैं चने खाने के फाइदे दोस्तों सुबह खाली पेट भीगे हुए चने खाने से कमज़ोर इम्मिनिटी को मजबूत किया जा सकता है शरीर को सबसे दाधा पोशन भीगे काली चनों से मिलता है चनों में विटामिन्स के अलावा क्लोरोफिल और फॉस्फोरल जैसे मिनरल्स भी पाए जाते हैं जो शरीर से बिमारियों को दूर रखते हैं अपनी इम्मिनिटी के बढ़ाने के लिए रोज सुबह दो मुटी भीगे हुए चने जरूर खाएं चनों में पाए जाने वाले सभी पोशक तत्व रक्त वाही काओ को स्वस्त रखने में मदद करते हैं और ऑक्सिटेटिव तनाव को रोगते हैं जिससे दिल की बिमारियों का खत्रा कम हो सकता है चने में मैगनेशियम और फॉलेट की अच्छी मात्रा होती है फॉलेट होमोसिस्टिन के स्तर को कम करता है जिससे नसे ब्लॉक होना, प्लाग जमना, खुन गाड़ा होना, दिल के दोरे और स्ट्रोक आदी के संभावनों को कम किया जा सकता है काले चने फाइबर से बहरे होते हैं इसे भीगो कर खाना पेट के लिए बहुत लाबदयक होता है कपस की शिकायत होने पर ये आपके लिए बहत फाइदेमन साबित होते हैं लेकिन इसका प्रयोक छिलखों के साथ ही करना चाहिए ब्लड शुकर को नियंदरित करने के लिए भीगा हुआ चना खाना आपके लिए काफी फाइदेमन हो सकता है फाइबर वो प्रोटीन जैसे पोशक ततों से भरबूर होने के कारण चना इस बिमारी के खत्रे को रोपता है मुटापे से परिशान लोग चनि का सेवन कर सकते हैं चनि में ग्लाइसेमीक इंडिक्स कम होता है जो अत्यदिक भूख को नियंतरित कर वजन घटाने में सहायता कर सकता है वही इसमें मौजुद फाइबर कैलरी के सेवन को कम कर अत्रिक्त मोटापे को नियंदरित करता है वजन गटाने के घरेली उपचार के रूप में आप चने को अपने दैनिक आहार में शामिल कर सकते हैं दोस्तो इसलिए आपको रुजाना चने का सेवन अविश्र करना चाहिए दोस्तो मुझे आशा है कि आपको अचकी वीडियो पसंद आई अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक करे और अगर आप मेरी चैनल पर नए है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करे साथ ही बेल आइकोन को भी जरूर प्रेस करे मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के रिए शुक्रिया धन्यवाद वंदे मातरम